आप खुद गुरुजी बैंगन खाए दूजन को उपदेश ओपर्चुनिटीज खुलेगी तो उनको पता लगेगा कि सही मुद्धा देश में बेरोजगारी का है दुनिया में कही नाम आता है कि ये टेक्नलोजी है तो बोला है बंदा हिंदुस्तान का होगा शिवराज सिंग चौहान साब मेरी आपको चुनोती कि आपके बच्चे हिंदी माध्यम की स्कूल से पढ़े है मुझे पता है वो कहां से पढ़े एक बच्चा तो सिंबायोसिस से पढ़ रहा है क्या हिंदी माध्यम में परिक्षा दी उस बच्चे ने मैं आपसे पूछ रहा हूँ हमारे बच्चे जाए हिंदी माध्यम में और शिवराश सिंग चोहान के बच्चे अमेरिका, लंडन की यूनिवर्सिटियों में पड़े बड़े बड़े विश्विध्यालव में पड़े अंग्रेजी माध्यम की स्कूलों में पढ़े सारा ग्यान है हम लोगों के लिए सारा ग्यान है मध्यमायवर्गे परिवारों के लिए निमनायवर्गे और क्यों करते हैं पता आपको ये बात ताकि हम उनके बराबर नहीं बैठ सके उनसे आखों में आखे डाल के सवाल नहीं पूछ सके खुद के बच्चे पढ़ रहे हैं लंडन में एक बच्चा पढ़ रहा हैं अमेरिका में बड़े-बड़े विश्विद्यालों में अंग्रेजी माध्यम से पढ़ते हैं और यहां पर हमको अंग्रेजी का बखान कर रहे हैं मैं उनको कहना चाहूंगा जो भी लोग ये सवाल पूछते हैं पहले अपनी माक्षीट और अपने बच्चों की माक्षीट रखे हैं कि ये मेरी माक्षीट हिंदी माध्यम की मैं रख सकता हूं शिवराज जी मेरे में है वो कले जा और ये मेरे बच्चों की माक्षीट हिंदी माध्यम में सरकारी स्कूलों की और फिर हम आपसे चर्चा करेंगे आप खुद गुरु जी बैंगन खाये दूजन को उपदेश तो ये इस तरह की बाते देश के बच्चों को देश के मिडल इंकम ग्रूप के परिवारों के बच्चों को लोगर इंकम ग्रूप परिवारों के बच्चों को आगे बढ़ने से रोकने की प्रक्रिया है ये उनको आगे, क्योंकि जैसे ही वो अंग्रेजी माद्दिय में पढ़ेंगे उनके पास पढ़ने का लिटरेचर जदा होगा जुई वो पढ़ने का लिटरेचर जदा होगा उनके पास opportunities खुलेगी तो उनको पता लगेगा कि सही मुद्दा देश में बेरोजगारी का है सही मुद्दा ये नहीं है कि कपड़ों के कलर देखके व्यक्तित का मैं विशलेशन करना हूँ सही मुद्दा शम्शान और कपरिस्तान का कंपरिजन नहीं है सही मुद्दा इस्कूल और कॉलेजों का कंपरिजन का है सही मुद्दा देश के युनिवर्सिटी और अमेरिका की युनिवर्सिटी के comparison का है, शम्शान और कब्रिस्तान के comparison का नहीं है तो पता लगेगा, तो ये इनकी एक modest operandi है, हिंदी माध्यम से हिंदी माध्यम मैं हिंदी माध्यम से जीवन बर पड़ा हूँ कोई गलत नहीं है, पर क्या हिंदी माध्यम के बच्चे हम अंग्रे जी नहीं पड़े, क्यों नहीं पड़े भाई, क्यों नहीं पड़े हम क्यों नहीं पड़े, मैं ये पूछना चाहता हूँ हमारे लिए scale, scope of future growth बढ़ता है अंग्रे जी माध्यम से, अंग्रे जी की किताब पड़ने से, तो क्यों नहीं पड़े हम, मैंने जीवन की सारी परिक्षाएं हिंदी में लिखी, तो इसका मतलब ये थोड़ी कि मैं अंग्रे जी से नफरत करूँ, जो भी अंग्रे जी बोले, उसको कऊँ, इसको कुछ नहीं आता, क्यों नहीं, मैं तो सीखना चीए मुझे, और आपको जानके ताज़ूब होगा, कि जो हमारी service industry boom की, जो liberalization, privatization, globalization के बाद देश की, जो middle class boom की, डॉक्टर मनमोन सिंग जी की नीतियों के बाद, जो देश में एक नया वर्ग बना, जिसको हम middle income group कहते हैं, वो क्यों बना, क्योंकि हमारे पास English understanding और English speaking population थी, जिसने उस service industry को अपना manpower supply करी, और वो service industry boom करी, और जिसका नतीजा ये हुआ कि देश में Silicon Valley, देश में ने ने technological development हुए, जिसका नतीजा ये हुआ कि दुनिया में कहीं भी software का नाम आता है, तो लोग यही कहते हैं कि हिंदुस्तान का होगा विक्ती, दुनिया में कहीं पर IT service का नाम आता है, बहले वो California हो, इसराइल हो या दुबाई हो, दुनिया में कहीं नाम आता है कि यह technology है, तो बोला है बंदा हिंदुस्तान का होगा, और अब हमको वापिस पूराने पाशन योग में पहुचाना चाहते हो, और खुद के बच्चों को अंग्रेजी बुलवाते हो, खुद के बच्चे अंग्रेजी में बात करते हैं, अंग्रेजी माद्यम में पढ़ते हैं, और गरीब का बच्चा, मिडल कलास का बच्चा अंग्रेजी में नहीं पढ़ना ची वो सरकारी स्कूल में जाए